हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Physical education से रिलेटेड कुछ most important top 20 question discuss करेंगे जो आगामी tgt के एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को समय से मिल सके। तो शुरुआत करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, हीमोग्लोबिन के लिए कौन सा खनिज मुख्य होता है? जो हीमोग्लोबिन है इसके लिए कौन सा खनिज मुख्य होता है? कॉपर मुख्य होता है, जिंक मुख्य होता है, आयरन या फिर सल्फर। सल्फर यहां पे बताइएगा। Nine six two one eight one nine two zero nine ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर भी आप लोग अपना स्कोर कमेंट करके बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 का एग्जैक्टली जो करेक्ट आंसर आप लोगों ने टिक लगाया है, आयरन से रिलेट कर जाता है, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, सी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 82 नंबर का क्वेश्चन है, हमारे शरीर के एंजाइम तंत्र में 70 से अधिक एंजाइम में कौन सा खनिज उपस्थित रहता है? इसमें कौन सा खनिज उपस्थित रहता है? सल्फर खनिज उपस्थित रहता है, जिंक उपस्थित रहता है, कॉपर या फिर आयरन उपस्थित रहता है? बताइए। 82 में आंसर आपका जो रिलेट कर जाता है कौन से ऑप्शन से संबंधित? बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, 82 नंबर, बी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर है, जिंक से रिलेट करेगा, बी उत्तर सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। 83 नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में कौन से खनिज तत्व किस श्रेणी में आते हैं? इसमें से कौन से खनिज तत्व हैं कौन सी श्रेणी में आते हैं? Potassium chloride, sodium, calcium, iron, zinc या फिर कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम या फिर डी ऑप्शन है सोडियम, जिंक, आयरन। 83 बताइए। 83 नंबर जो आंसर हो जाता है किस ऑप्शन से रिलेटेड है? बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, calcium, phosphorus, magnesium, C option इसका क्या है? राइट आंसर है सी उत्तर सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है 84 नंबर का क्वेश्चन है, मांसपेशियों को संवेग भेजने तथा मांसपेशियों के संकुचन के कौन सा खनिज लवण कार्य करता है? इसमें कौन सा खनिज लवण कार्य करेगा? आयरन कार्य करेगा, जिंक, कैल्शियम या फिर सल्फर। 84 कौन सा खनिज लवण इसमें कार्य करता है? सी ऑप्शन यहां पे कैल्शियम से रिलेट करेगा, कैल्शियम वर्क करता है, यानी कि सी उत्तर इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85 और इसके पहले के वीडियोस के लिए आप लोग यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं physical education by pankaj sir. जो भी वीडियो जो भी पार्ट आपको देखना है देख सकते हैं वहां से। मेन चैनल का नाम है target classes with harish sir, उसी में आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, सभी वीडियोस आपको Physical education से रिलेटेड मिल जाएंगे, वहां से आप उन सभी क्वेश्चंस का रिवीजन कर सकते हैं। 85 का आंसर हो जाता है कैल्शियम फास्फोरस। यहां पे मानव शरीर की अस्थियों में कौन से दो खनिज लवण अधिक मात्रा में पाए जाते हैं? तो ये कैल्शियम और फास्फोरस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 86, उम्र से संबंधित उस बीमारी का क्या नाम है जिसमें हड्डियों से खनिज लवण कम होने लगते हैं और हड्डियों के टूटने का भय बना रहता है? तो यहां पे आप देखिएगा कौन सा ऑप्शन होगा, कंपाउंड फ्रैक्चर। क्या राइट आंसर है इस क्वेश्चन का? मैस्मस, ग्रीन स्टेज फ्रैक्चर या फिर मैस्टियोपोरोसिस। और अगर आपके 125 में से एग्जैक्टली यहां पे सही होते हैं, घर पे प्रैक्टिस सेट लगाते हैं या फिर ग्रुप में जो प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किया था उसमें 110 115 प्लस आपके आ रहे हैं, यानी 110 से लगा के 120 के बीच में अगर वैरी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी बहुत जबरदस्त चल रही। और 10 से पांच, 5 नंबर का आप मिनिमम मार्जिन लेके चलिएगा कि आपके एग्जाम में यहां से वहां पे कम हो सकते हैं, क्योंकि दोनों जगह का जो एटमॉस्फेयर होता है वो बिल्कुल चेंज होता है। अगर घर पे आप सॉल्व करते हैं, अगर कोई क्वेश्चन आपको कंफ्यूजिंग लगता है तो उसको आप तुरंत देख लेते हैं कि हाँ इसका आंसर ये होगा और उसको आप सही मान लेते हैं कि यही हमारा आंसर सही है। जबकि एग्जाम हॉल में जब आप बैठते हैं तो दो ऑप्शन में आप कंफ्यूज हो जाते हैं, उन दो ऑप्शन में से एक आप अटेम्प्ट करते हैं, हो सकता है आयोग के द्वारा उस आंसर को गलत कर दिया जाए। इसलिए इस तरीके के क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो 10 से 5 नंबर का मार्जिन आपके प्रैक्टिस सेट्स और जो एग्जाम होता है उससे रहता है। इसलिए मेहनत और कंटिन्यूटी जरूर बनाए रखिएगा, जिससे इस मार्जिन को कंप्लीट करते हुए आप अपने आप को मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट करा सकें। तो क्वेश्चन नंबर 86 डी ऑप्शन से रिलेट करता है, डी उत्तर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 87, आंखों या पलकों के झपकने के पीछे किस खनिज लवण की अहम भूमिका होती है? कौन सा खनिज लवण है जिसकी अहम भूमिका होती है आंखों या पलकों के झपकने के पीछे? 87, आयरन की अहम भूमिका होती है, मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम।
सतासी का आंसर बिल्कुल अहम भूमिका की बात की जा रही है तो कैल्शियम की अहम भूमिका होती है, डी ऑप्शन इसमें क्या है, सही आंसर है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मानव शरीर के हड्डियों के संबंध में क्या गलत है? इसमें से क्या गलत है? सबसे अधिक प्रतिशत में फास्फोरस रहता है, कैल्शियम फास्फोरस के दुगने से अधिक रहता है, फास्फोरस कैल्शियम के साथ मिलकर हड्डियों और दांतों का निर्माण करता है, या फिर ऑस्टियोमलेशिया का एक हड्डियों का रोग है। गलत की बात की जा रही है। क्वेश्चन अच्छे से स्टडी करके आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा, रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। बताइए 88 क्या हो जाएगा? सबसे अधिक प्रतिशत में फास्फोरस रहता है, ए ऑप्शन से रिलेट करता है, ए उत्तर सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है आपका 89, लगभग 60% मैग्नीशियम शरीर में कहां पाया जाता है? बताइए। जो 60% मैग्नीशियम है यह शरीर में कहां पाया जाता है? <clears throat> मांसपेशियों में पाया जाता है, कंकाल, हृदय या फिर फेफड़ों में पाया जाता है। 89 तो ये जो पाया जाता है मांसपेशियों में पाया जाता है, ए ऑप्शन यहां पे करेक्ट आंसर है, ए उत्तर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर 90 है। टोटल 20 क्वेश्चंस आपकी सीरीज जो चल रही थी उसी सीरीज से ये क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं। 90 नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से किसके बनने में मैग्नीशियम मददगार होता है? किसके बनने में मैग्नीशियम मददगार होता है? ब्लड के बनने में मैग्नीशियम मददगार होता है, एटीपी, मायोग्लोबिन या फिर लेविनिक एसिड। बताइए निम्न में से किसके बनने में मैग्नीशियम मददगार होता है? क्वेश्चन नंबर 90, 90 का जो आंसर हो जाएगा लेविनग एसिड से रिलेट कर जाता है, डी ऑप्शन यहां पे बिल्कुल राइट आंसर है, करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 91 नंबर का क्वेश्चन है, गोल किक व कॉर्नर किक से संबंधित नियम बनाया गया। कब बनाया गया? 1871 में यह नियम बनाया गया, 1872 में नियम बनाया गया, 1873 या फिर 1874 में बनाया गया।
गोल किक व कॉर्नर किक से संबंधित नियम कब बनाया गया था? यह नियम बनाया गया था 1874। डी ऑप्शन यहां पे बिल्कुल सही आंसर, राइट आंसर से रिलेट करेगा, डी उत्तर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, सब्स्टिट्यूट खेल मैदान में कहां से आते हैं? ये कहां से आते हैं? साइड लाइन से आते हैं, गोल लाइन से आते हैं, हाफ वे लाइन से आते हैं, या फिर इन सभी से रिलेट करते हैं। सब्स्टिट्यूट खेल मैदान में कहां से आते हैं? 92, बानवे नंबर हाफ वे लाइन से आते हैं। सी ऑप्शन यहां पे राइट आंसर है, सी उत्तर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, पेनाल्टी किक के समय बाकी सभी खिलाड़ी पेनाल्टी क्षेत्र से लगभग कितनी दूरी पर खड़े होते हैं? कितनी दूरी पर खड़े होते हैं? 8 यार्ड की दूरी पर खड़े होते हैं, 10 यार्ड की दूरी पर खड़े होते हैं, 12 यार्ड या फिर फोर्टीन्थ यार्ड जो 14 यार्ड है इसकी दूरी पर खड़े होंगे। बताइएगा राइट आंसर देख लेते हैं यहाँ पे, बिल्कुल सही आंसर आपका होगा nine six two one eight one nine two zero nine. जो भी अभ्यर्थी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, टॉपिक के अकॉर्डिंग आपका जो मॉक टेस्ट है वो भी 15 मार्च से शुरू किया जा रहा है। जो ग्रुप में आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं वो तो चलते रहेंगे, लेकिन साथ में आपका जो टॉपिक के अकॉर्डिंग एक एक टॉपिक जो है वो भी कंप्लीट किया जाएगा। Nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इसी नंबर पर आप लोग डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं, फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके तुरंत ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, यूपी tgt की तैयारी कर रहे हो, DSSSB की तैयारी कर रहे हो, UP LT grade, KVS, NVS या फिर Mp_tet_varg 2 वर्ग 3 की तैयारी कर रहे हो, आप लोग इसी पर पेमेंट करके डायरेक्ट ज्वाइन होकर अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। आंसर आपका क्या होगा? 10 यार्ड से रिलेट कर जाएगा, B option correct answer. Next question पे मूव करते हैं। फुटबॉल खिलाड़ी के उपकरण होते हैं। जो फुटबॉल खिलाड़ी हैं इसके उपकरण जर्सी और निक्कर, स्टिकिंग और सिनगार्ड, फुटवियर व स्टड्स या फिर उपरोक्त सभी। बोलिए यहां पे आपका ए बी सी यानी कि इन सभी से रिलेट कर जाता है, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सहायक रेफरी के कर्तव्य होते हैं। जो सहायक रेफरी है इसके कर्तव्य क्या होंगे? जब गेंद आउट ऑफ प्ले हो, कौन सी side corner kick, goal kick, throw in दोनों हो, जब सब्स्टिट्यूशन की जरूरत हो, या फिर डी सभी। सहायक रेफरी के कर्तव्य की बात की जाए तो 95 में रिलेट करता है आपका ए बी सी, यानी कि इन सभी से रिलेट करेगा। डी ऑप्शन इसमें क्या हो जाता है? करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 96 है, जो टीम टॉस जीतती है उससे यह विकल्प होता है कि वो क्या हो, साइड चुने, किक ऑफ करे, साइड चुने और किक ऑफ करे, दोनों, इनमें से कोई नहीं।
क्या ऑप्शन होगा देख लीजिएगा। जो सीरीज आपको दी जा रही बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर से रिलेट करेगा, इनमें से कोई नहीं। बहुत से आंसर्स आए होंगे सी ऑप्शन, लेकिन राइट आंसर हो जाएगा यहां पे डी। डी उत्तर इसका करेक्ट आंसर है। 96 में इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉल खेल के बाहर होती है कब? जब वह गेंद लाइन से बाहर हो, जब खेल रेफरी द्वारा रोक दिया जाता है, जब वह गोल लाइन से बाहर हो और जब खेल रेफरी द्वारा रोक दिया जाता है, दोनों, या फिर डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। बताइए। 97, सत्तानबे का आंसर बताना है आपको। बॉल खेल के बाहर होती है, बहुत जबरदस्त, सी ऑप्शन आपका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। 98 है, यह विश्व कप का वह अवार्ड है जो कि खिलाड़ी को अधिकतम गोल करने पर दिया जाता है। कौन सा अवार्ड खिलाड़ी को अधिकतम गोल करने पर दिया जाता है? गोल्डन बॉल अवार्ड दिया जाता है, गोल्डन बूट अवार्ड दिया जाता है, गोल्डन गोल अवार्ड, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। 98 कौन सा अवार्ड दिया जाता है अधिकतम गोल करने पर? गोल्डन बूट अवार्ड दिया जाता है। बी ऑप्शन यहां पे करेक्ट आंसर है। आज की इस वीडियो का, इस सीरीज का सेकंड एंड लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। विश्व कप के बेस्ट प्लेयर को यह अवार्ड दिया जाता है। कौन सा अवार्ड जो होता है विश्व कप के बेस्ट प्लेयर को दिया जाता है? एक दूसरे से क्वेश्चंस के आंसर्स जुड़ते हुए बताइए। अभी आपने जो क्वेश्चन पढ़ा था वो भी बहुत इंपॉर्टेंट था और ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में है। राइट आंसर आपको अटेम्प्ट करना। और टोटल यूपी tgt में 125 क्वेश्चन आते हैं और एक क्वेश्चन 4 नंबर का होता है, 500 का पूर्णांक होता है। 500 में से आपको अधिकतम मार्क्स गेन करने होते हैं। जो भी अभ्यर्थी DSSSB के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कंटिन्यूटी बना रखिएगा, तैयारी करते रहिएगा। वहां पे वैकेंसी 400 प्लस अभी भी खाली हैं, इसलिए आप लोग मेहनत कीजिएगा। हो सकता है आने वाली भर्तियों में आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं हो जाए। तो जो भी मेहनत करेगा वो सफलता अवश्य प्राप्त करेगा। डी ऑप्शन यहां पे नहीं होगा, बिल्कुल आपका ए ऑप्शन से रिलेट कर जाएगा। ए उत्तर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 100, यहां पे 90 लिखा हुआ है, यानी कि 100 नंबर का क्वेश्चन है ये। थोड़ा सा टाइपिंग में नंबरिंग की मिस्टेक है, बताइए। बुकलैंड स्टेडियम फुटबॉल का कहां पर स्थित है? तो ये कहां पर अवस्थित है, राइट आंसर से रिलेट कर जाएगा। तो ये थे आज के कुछ most important top 20 question. Video पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा।
और इसके पहले के वीडियोस के लिए आप लोग यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा physical education by pankaj sir. जो भी वीडियो जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं तुरंत वहां पे प्लेलिस्ट में जाइएगा, marathon videos, practice set, super fast video सभी आपको मिल जाएंगे। वहां से आप उन सभी क्वेश्चंस का रिवीजन कंप्लीट कर सकते हैं। जो भी अभ्यर्थी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं। फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके और इसी नंबर पर आप लोग स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप के माध्यम से सेंड करके ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। और डेली का डेली जो भी मॉक टेस्ट, क्विज या फिर प्रैक्टिस सेट जो भी प्रोवाइड किया जाता है ग्रुप में, वो आप लोग प्राप्त करके अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। नए स्टूडेंट जितने भी होंगे उनको 10,000 प्लस क्वेश्चंस की पीडीएफ भी अवेलेबल की जाती है। जो भी जुड़ना चाहते हैं जुड़ सकते हैं। तो नया वीडियो में मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, आपको एग्जाम में सफलता अवश्य प्राप्त होगी।